इस संबंध में यह भी पता चला कि इनके द्वारा एक वीडियो बॉडी वॉर्न कैमरा पहना गया था, जिसको अथक प्रयास से पुलिस द्वारा आसपास छानबीन करके निकाला गया है और उस कैमरे में यह पता चला।
हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरी इस नए वीडियो में। तो गाइस, agastya chauhan के accident को लेकर के मेरे पास बहुत बड़ी अपडेट निकल के आई है और उसके अलावा भी मेरे पास आज बहुत सारी अपडेट है, तो मैं आप लोग को इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को आप लोग पूरा जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। उसके पहले दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लेना और घंटी के बटन को भी दबा देना ऐसी इंटरेस्टिंग अपडेट्स के लिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस हम बात करते हैं agastya chauhan के बारे में। तो गाइस agastya chauhan के accident को लेकर के बड़ी अपडेट आ रही है पुलिस की तरफ से कि उनका जो गोप्रो मतलब कि जो खो गया था, जो, जो उनके साथ हेलमेट में लगा था, तो वो दोस्तों उनको मिल चुका है। उसके अंदर जो फुटेज थी वो भी पुलिस के हाथ में लग चुकी है। तो इसको लेकर के पुलिस का एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट आया है, तो क्या उन्होंने कहा है, चलिए मैं आप लोगों को पहले उनका छोटा सा वीडियो क्लिप दिखा देता हूं।
तीन मई को जनपद अलीगढ़ पुलिस को थाना टप्पल क्षेत्र में एक सूचना प्राप्त हुई कि एक युवक का accident से यमुना एक्सप्रेसवे पर डेथ हो गई है और इस संबंध को इस सूचना को गंभीरता से लेते हुए छानबीन की गई तो पाया गया कि यह युवक देहरादून का रहने वाला agastya chauhan है, जो कि वीडियो लॉगिंग करता है और अक्सर 300 प्लस की स्पीड को हिट करने का टारगेट अपने वीडियो में दर्शाता है, जिसको लोग जो हैं रोचक रूप से इंटरेस्ट लेते हुए उन वीडियोस को देखते हैं। इस संबंध में यह भी पता चला कि इनके द्वारा एक वीडियो बॉडी वॉर्न कैमरा पहना गया था, जिसको अथक प्रयास से पुलिस द्वारा आसपास छानबीन करके निकाला गया है और उस कैमरे में यह पता चला कि इनके द्वारा 294 किलोमीटर पर आवर तक की स्पीड घटना के कुछ देर पहले जो है वो हिट की गई थी, जो उसमें दर्शाई गई है और इस संबंध में अभी भी पुलिस की जांच आगे जारी है। और।
तो ये गाइस अपडेट निकल के आई है अलीगढ़ पुलिस की तरफ से, उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया है agastya chauhan के इस accident केस में। बाकी agastya chauhan की फैमिली इस स्टेटमेंट से खुश होती है या नहीं, या फिर वो इस चीज़ को एग्री करती है या नहीं, ये तो अभी पता नहीं चल पाया है। बाकी गाइस हम लोग बात करते हैं amir majid के बारे में। तो amir majid की एक वीडियो क्लिप वायरल हो रही थी जहां पर यह बताया जा रहा था कि उनके बाइक के मिरर में pro rider agastya chauhan दिखते हैं, लेकिन बाद में amir majid उस क्लिप को कट देते हैं, मतलब कि क्रॉप कर देते हैं। तो इसको लेकर के amir majid ने पूरा रो क्लिप फाइल अपलोड किया अपने चैनल पर। तो उन्होंने क्या कहा है, चलिए मैं आपको उनकी वीडियो क्लिप दिखाता हूँ।
तो जो भी बंदे ये कह रहे हैं कि मेरी बाइक के साथ अगस्ता भाई की बाइक लगी है, ये बोल रहे हैं कि मिरर में दिख रहा था कि accident हुआ बट तुमने उसको जूम कर लिया, या फिर तुम्हें पता था कि accident हुआ है तुमने उसको जूम कर लिया यहाँ पे, तो ये अभी ये वाला क्लिप देख लो ड्रैगन आर्म, आपको सारी चीजें जो है क्लियर हो जाएंगी। अभी कोई भी कट नहीं लगा कहीं पे भी और ये प्ले हो रहा है।
इसके अलावा दोस्तों suraj verma जो agastya chauhan के राइडिंग पर गए थे, तो उन्होंने भी अपने चैनल पर एक वीडियो अपलोड किया जहां पर उन्होंने amir majid को टारगेट किया है और ये कहा कि amir majid अपने वीडियो में झूठ बोल रहे हैं।
हम मानते हैं कि accident जो हुआ है वो नौ बज के छियालीस मिनट से लेके नौ बज के इक्यावन मिनट के बीच में ही हुआ है। सिर्फ च-, चार या पांच मिनट का डिफरेंस आ रहा है। चार या पांच मिनट के डिफरेंस के बीच में आमिर को पता चल चुका था कि accident हो चुका है, तभी उसने बताया। ठीक है, पांच मिनट का डिफरेंस में उसने क्या कहा है वीडियो में कि भाई पीछे accident हो गया, मैं बहुत आगे निकल आया था।
हाँ?
कितना है?
वो लोग आगे निकल गए। क्या हुआ अगस्त्य का?
accident हो गया भाई।
तो कैसा है अभी वो?
हमें मालूम नहीं भाई, मैं आगे निकल गया था, बहुत ज़्यादा आगे आ गया था भाई।
पाँच मिनट के डिफरेंस में वो कितना आगे निकल आया था। एक वीडियो में उसने ये भी कहा है कि मैं खड़ा होकर टोल पे उसका वेट कर रहा था कि कहीं वो बैटरी तो नहीं चेंज कर रहा पीछे गोप्रो की। तो अगर उन्होंने वेट किया होगा तो कितनी देर किया, एक मिनट, दो मिनट या एक सेकंड, दो सेकंड, कितना वेट करा, ठीक है। दूसरी सिर्फ पांच मिनट का खेल है, और अगर पांच मिनट के अंदर उसे पता चल चुका था कि crash हुआ है तो वो पांच मिनट में उसके पास वापस पहुंच सकता था तुरंत के तुरंत। पॉइंट नोट कर लो। दूसरी चीज, आज जब मैं आ रहा था तो मैंने देखा जेवर टोल से जहां पे accident हुआ है वहां के बीच में दो कट मिले मुझे, जहां से आप इधर उधर जा सकते हो इजीली, प्रॉपर कट है, ऐसा नहीं आपको कुछ करना पड़े। तो टोल के बीच में मतलब एक तीन किलोमीटर के आसपास कट था और एक था छह या सात किलोमीटर के आसपास कट, वहां से भी वो कट ले सकता था, उसने कट नहीं लिया, उसने सीधे टोल पे जाके वेट किया कि बाकी के जो आगे राइडर हैं वो आ जाएं, फिर गाड़ी यहीं खड़ी करके हम फिर जाएंगे उसके पास। तो ये जो है ना, ये बहुत ही खराब लग रहा है मुझे कि उसने ऐसा क्यों करा। उसे तुरंत जाना था, उसे पता चल चुका था कि पीछे गाड़ी मेरे crash हो रही है। ये सबूत मैं दे रहा हूं हंड्रेड परसेंट।
अब यहाँ पर दोस्तों suraj verma की इन बातों को लेकर के आप लोगों का क्या रिएक्शन है, आप लोग हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा। वहीं गाइस अब हम बात करते हैं रेगर जेड नाइन हंड्रेड के बारे में। तो वो गाइस कल शाम को अपने चैनल पर लाइव आकर के agastya chauhan के फादर के साथ में कुछ बहुत बड़ा खुलासा करने वाले थे, लेकिन वो लेकिन वो कल शाम को लाइव आए नहीं, जिसके बाद उन्होंने instagram पर एक स्टोरी अपलोड की और कहा कि आज रात को शायद नौ बजे कुछ वो बड़ा अपडेट दे सकते हैं। वैसे गाइस ये कल से ऐसी बोल रहे हैं कि अपडेट देने वाला हूँ देने वाला हूँ, लेकिन क्या अपडेट है वो तो पता नहीं है, बस ऐसी बातें कर रहे हैं। बाकी इनको लेकर के आप लोग क्या कहना चाहते हो, आप लोग आपके राय में कमेंट्स में जरूर बताइएगा। बाकी दोस्तों इतने सारे लोगों की वीडियोस देखने के बाद और इतने सारे स्टेटमेंट देखने के बाद अब आपको क्या लगता है कौन सही है? क्या वो पुलिस वाले ने जो स्टेटमेंट दिया वो सही है? क्या amir majid सही है? क्या suraj verma सही है? आप लोग को क्या लगता है कौन सही है? आप लोग आपकी राय हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा। तो फिलहाल गाइस इस वीडियो में इतना ही। I hope कि आप लोगों को सभी अपडेट पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक कर देना और अपडेट्स के लिए चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को जरूर दबा देना। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।